ये कहानी है कि हम हमेशा ये नहीं सोचें कि अपने से बड़ों से ही कुछ सीखते हैं। कई बार आपको बच्चों से भी सीखने को मिलता है। जैसे वो छोटे बच्चे आपस में खेलते हैं ना, गाड़ी छुक छुक करके एक दूसरे की शर्ट पकड़ के, लड़की हो तो फ्रॉक पकड़ लेते हैं और एक दूसरे पूरे डब्बे बना के ऐसे चलते हैं, एक इंजन बनता है, सब भागते हैं, चलते हैं, तो खेलते हैं। तो बच्चे खेलते थे डेली पार्क में, तो एक बेंच थी पार्क में, वहाँ एक बुज़ुर्ग आके बैठता था, वो भी उनका देखता था। सर्दियों का टाइम था, धूप थी, अच्छी लगती थी, तो बच्चे खेल रहे थे छुक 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 छुक। तो वो रोज़ देखता था उनको, देखता था कि कभी तो कोई बच्चा इंजन बन रहा है, कभी कोई पहला डब्बा बन रहा है, कभी कोई चौथा डब्बा बन रहा है, कभी तीसरा डब्बा बन रहा है। लेकिन एक बच्चा था जो सिर्फ गार्ड बनता था और उसके हाथ में एक झंडी सी थी, वो झंडी यूँ हिलाता था और वो बच्चा हमेशा गार्ड बनता था। तो बुज़ुर्ग के मन में शंका हुई कि यार ये बच्चा क्यों गार्ड बनता है, ये क्यों नहीं बदलता, कभी इंजन नहीं बनता, कभी डब्बा नहीं बनता। तो उसने बच्चों को बुलाया, सबको बुलाया और उसको भी आगे बोला कि बेटा मैं कई दिनों से देख रहा हूँ कि सबको भी कोई आगे डब्बा बनता है, कोई इंजन बनता है, कोई कुछ बनता है, तुम हमेशा गार्ड बनते हो, तुम क्यों नहीं चेंज करते हो? कहता है uncle ऐसा है कि ये सब अमीर बच्चे हैं, इनके पास सब कुछ है, खाने पीने के लिए सब कुछ है, मैं गरीब बच्चा हूँ, मेरे पास कमीज़ ही नहीं है, तो इसीलिए मेरे पास ये झंडी हिला के मैं गार्ड ही बन सकता हूँ। जब मेरे पास कमीज़ ही नहीं है तो मेरे कमीज़ पकड़ेगा कौन? तो इसीलिए मेरे लिए ना इंजन बनना मुमकिन है, ना डब्बा बनना मुमकिन है, तो मैं गार्ड ही बनता हूँ। तो इस छोटी सी कहानी से हम ये सीखते हैं कि ऊपर वाले मालिक ने जो भी हमें दिया है उससे हमें खुश रहना चाहिए। जैसे ये बच्चा खुश था, बिना कमीज़ के हमेशा गार्ड बनता था और खुश रहता था, बच्चों के साथ मिलजुल के रहता था। तो हम कई बार ये सोचते हैं कि उसको प्रभु ने ज़्यादा दिया, हमें कम दिया, या उसके पास सब कुछ है, मेरे पास ये नहीं है। तो ईश्वर की कृपा जिस पे जैसी होती है, जो जिसकी किस्मत में जो लिखा होता है वो मिलता है। बाकी आदमी को मेहनत नहीं छोड़नी चाहिए, मेहनत करनी चाहिए और हर हाल में हमें खुश रहना चाहिए। अपनी मेहनत करो और अपने हर हाल में खुश रखो। और ईश्वर को कभी भी ये मत कहो कि मुझे ये नहीं दिया, मुझे वो नहीं दिया। उसने तो आपको सबको दो आँखें, दो कान, दो हाथ, दो पैर, सारी चीज़ें बराबर दी हैं। ये किस्मत का सौदा है और मेहनत का सौदा है। किसको क्या मिलता है ये उसकी किस्मत में भी है। तो हमें ये तसल्ली होनी चाहिए कि जो दिया है मालिक ने, हमें उसका शुक्रिया।
दोस्तों, बहुत समय पहले की बात है कि एक राजा ने एक सरोवर में ना एक खंबा लगवाया था। बहुत लंबा खंबा था वो। तो उस सरोवर में बहुत सारे मेंढक रहते थे। तो क्योंकि उस सरोवर में इतनी चिकनाहट थी कि उस खंबे पे भी इतनी चिकनाहट थी कि उस खंबे पे चढ़ना बहुत मुश्किल था। तो फिर भी मेंढकों ने एक दिन तय किया कि रेस लगाते हैं, जो सरोवर के ऊपर तक पहुँच जाएगा, जो टॉप इसके खंबे के टॉप तक पहुँच जाएगा, उसको हम विजेता घोषित करेंगे। तो वो, वो दिन आया, तय हुआ और मेंढकों ने सबने रेस लगानी शुरू की। बारी बारी से हर एक चढ़े और फुर्तीले मेंढक भी जाएँ उसमें, सब जाए, कोई थोड़ा चढ़े गिर जाए, कोई थोड़ा और ऊपर चढ़े गिर जाए, कोई आधे तक पहुँच जाए तो फिर गिर जाए, आधे से थोड़ा ऊपर पहुँचे फिर गिर जाए। तो ये तय हुआ कि ये काम बहुत मुश्किल है, नामुमकिन है, इस खंबे पे चढ़ना बिल्कुल नामुमकिन है। सभी जो एक्टिव मेंबर मेंढक थे उन्होंने बता दिया। तो बात इतनी फैल गई कि कुछ जो मेंढक चढ़ना चाहते भी थे वो नहीं चढ़ रहे थे, क्यों कह रहे थे कि जब नामुमकिन काम है, इम्पॉसिबल काम है, तो वो क्यों करना। एक छोटा सा मेंढक था, उसने कोशिश की, थोड़ा चढ़ा गिर गया, फिर और थोड़ा ऊपर चढ़ा गिर गया, फिर आधे तक पहुँच गया मेहनत करके, फिर गिर गया, फिर आधे से थोड़ा ऊपर पहुँचा, फिर गिर गया। लेकिन उसने छोड़ा नहीं, उसने हिम्मत नहीं छोड़ी, उसने फिर वो चढ़ा, चढ़ते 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 कोशिश करते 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 वो टॉप पे पहुँच गया। टॉप पे पहुँच गया, टॉप पे पहुँच के और फिर आराम से उतर आया। जब नीचे आया तो उसको विजेता घोषित किया गया। लेकिन पता ये किया गया कि ये चढ़ा कैसे। तो उसके साथी मेंढक ने बताया कि ये मेंढक जो है बहरा मेंढक है, इसको सुनाई नहीं देता। क्योंकि उसको सुनाई नहीं देता तो वो जो नेगेटिविटी थी ना, जो ना चढ़ने की इच्छा थी, ना करने की इच्छा थी, वो उसने सुनी नहीं। बाकी मेंढकों ने सुनी तो उन्होंने कोशिश ही नहीं की। इसने क्योंकि नहीं सुनी तो ये अपना कोशिश करता रहा। ये पॉजिटिविटी इसके अंदर करने की इच्छा थी। तो जब इंसान के अंदर करने की इच्छा हो और हिम्मत हो, हौसला हो, तो सब कुछ कर सकता है। अगर वो उसकी सोच ही जो है वो कमजोर पड़ जाए, नेगेटिविटी आ जाए कि भाई ये काम हो ही नहीं सकता, तो वाकई वो काम नहीं हो सकता। तो इसीलिए पॉजिटिव रहिए और काम करने की इच्छा रखिए, हौसला रखिए, हिम्मत रखिए, सब काम मुमकिन है, सारे काम हो सकते हैं। Thank you.
jai rangmanch की तरफ से मैं शंकरमुलवानी बोल रहा हूँ। जैसे मैं आपको लघु कहानियाँ सुनाता हूँ, उम्मीद है सबको बहुत पसंद आती होंगी।
एक बार संत तुकाराम अपने आश्रम में बैठे हुए थे तो उनका एक शिष्य आया। तो वो बहुत क्रोधित होता था, हर बात पे गुस्सा करता था और बहुत क्रोधित रहता था। तो संत तुकाराम जी के आश्रम में जैसे वो आया तो संत तुकाराम जी के पाँव छुए और उनके सामने बैठा। तो संत जी ने उनको बताया अपने शिष्य को कि तुम्हारा जीवन सिर्फ सात दिन का रह गया है और सात दिन बाद तुम मरने वाले हो। शिष्य ने सुना और थोड़ा मन में दुखी तो हुआ, खैर वो संत से आशीर्वाद लेके चला गया। अब इन सात दिनों में उसने क्या किया कि हर एक से प्यार से बात करता था और जिनसे झगड़ा हुआ हुआ था उनसे भी जाके मिला, उनसे मिलके और उनसे माफ़ी मांगी या उनसे बातचीत करके सब जो पुराने उनके झगड़े थे या वो सब निपटा दिए। और हर एक से प्रेम से बात करना, विनम्रता से बात करना सबसे, क्योंकि उसको मालूम था कि मेरे पास सिर्फ सात दिन रह गए हैं। जब सातवां दिन था उस शिष्य का तो उसने सोचा गुरु से भी आशीर्वाद ले लूं, क्योंकि अब तो मैं वैसे भी मेरा अंतिम समय आ गया है। तो संत तुकाराम जी के पास वो गया और कहता है कि गुरुजी, प्रभु जी, मेरा आखिरी समय आ गया है और मैं आपसे बस आशीर्वाद लेने आया हूँ विदा होने से पहले। तो संत तुकाराम जी मुस्कुराए और उसको बोला कि इन सात दिनों में तुमने क्या किया? तो उसने, शिष्य ने बोला कि मैंने सबसे प्यार से बात किया, विनम्रता से बात की, जिनसे झगड़ा था उनसे जाके कई लोगों से माफ़ी मांगी, कई लोगों से सुलह की और बड़े प्यार मोहब्बत से मैं सबसे मिला। तो संत तुकाराम जी ने कहा, यही मैं कहना चाहता हूँ कि हम सब लोगों के पास केवल सात दिन हैं, जिसमें मैं अपने लिए भी कह रहा हूँ कि मुझे, मेरे पास भी केवल सात दिन हैं। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, वीरवार, शुक्रवार, शनि और रविवार, ये सात दिन होते हैं हम सबके पास। हम सबको कोई पता नहीं है कि इन सात दिनों में से कब हम, हमारी मृत्यु हो जाए। तो इसीलिए हम, हमें विनम्र रहना चाहिए, धीरज से काम लेना चाहिए, सभी से प्यार मेल जोल से रहना चाहिए और कोशिश करें कि किसी को दुखी ना करें और किसी से गुस्से से बात ना करें। दरअसल मैं सिर्फ तुम्हें ये समझाने के लिए बताया था कि तुम्हारे पास केवल सात दिन हैं।
तो शिष्य की आँखें चमक गई और उसको ये समझ तो आ गया कि अभी मेरे आखिरी वक्त नहीं है, लेकिन ये बात उसको समझ में आ गई कि खामखा में जो क्रोध करते हैं और धीरज से बात नहीं करते हैं वो ठीक नहीं है, और उसने अपना स्वभाव चेंज कर दिया। तो देखिए, ये सात दिन के लिए जो संत तुकाराम जी ने बताया, आदमी की पूरी काया पलट जाती है। जो क्रोधित रहता था वो विनम्र रहने लगा, बड़े धीरजता से, बड़े सहजता से बात करने लगा। थैंक। ये ऐसे है कि एक चिड़िया थी जिसका छोटा सा घोंसला किसी घर के छज्जे में बना हुआ था, जहाँ उसके दो तीन बच्चे थे, तीन चार बच्चे थे उसके, जिनको वो थोड़ा सा वो जैसे चुगती है ना, दाना चुग के आती हैं और बच्चों को खिलाती है, तो वो चिड़िया बच्चों को खिला रही थी। अचानक उस घर में क्या हुआ कि आग लग गई। अब वो कहाँ से आग लगी, कैसे लगी, तो और बड़ा तेज़ी से आग बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई। तो चिड़िया बहुत घबराई। इतने में किसी ने कि फायर ब्रिगेड को भी फ़ोन कर दिया होगा, तो वो सब फायर ब्रिगेड वगैरह वाले भी आए, तो वो भी उन्होंने भी अपना फटाफट जैसे पानी बरसाते हैं, पानी डालना शुरू कर दिया। तो चिड़िया क्योंकि घबराई हुई थी तो वो एकदम से उड़ के जा रही थी और कहीं से थोड़ा सा ना नीचे जहाँ पानी पड़ा हुआ था वहाँ से उठा के पानी आके डालती थी, आके घोंसले के ऊपर डालती थी अपने, और जहाँ उस पर तो एक बार, दो बार, पचास बार वो बेचारी उड़े और डाले, उड़े और डाले, जबकि फायर ब्रिगेड वाले दूसरी तरफ से पानी डाल रहे थे। तो एक कौवा देख रहा था, वो हैरान हो रहा था कि ये चिड़िया की चोंच में कितना पानी आएगा जो ये इससे आग बुझाने की कोशिश कर रही है और बच्चों को बचाने की कोशिश कर रही है। तो उसने चिड़िया से पूछा कि भाई ऐसा है कि तुम ये जो अपनी चोंच में थोड़ी सी थोड़ा सा पानी लेके जा रही हो और आग बुझाने की कोशिश कर रहे हो, कर रही हो, तो इससे तुम क्या कर लोगी? तुम समझती हो कि भाई आग बुझ जाएगी और तुम्हारे बच्चे बच जाएंगे? कहती है जी मैं तो अपना, मेरा काम है, मैंने अपने, अपने बच्चों को बचाना, माँ का काम होता है बच्चों को बचाना और कोशिश करना। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इस आग का अगर इतिहास रचा जाएगा तो मेरा नाम आग लगाने वालों में नहीं होगा, मेरा नाम होगा आग बुझाने वालों में। तो दोस्तों ये कहानी कितनी अच्छी है कि इसमें एक सीख है हम लोगों के लिए कि कभी भी कोई ऐसा काम मत करो, आग मत लगाओ और कोशिश करो जहाँ पे कोई झगड़ा हो, कुछ हो, तो उसमें आग बुझाने का काम करो, उसमें कंप्रोमाइज़ करवाने का काम करो, उसमें और ज़्यादा आग मत लगाओ। कहानी यूँ है कि एक
सूटेड बूटेड आदमी रेलवे स्टेशन पे पहुँचा और बेंच पे जाके बैठ गया। तो जैसे बूट पॉलिश वाले आती हैं तो एक बूट पॉलिश वाला आया, उसको कहता है, साहब, बूट पॉलिश करवाना है। तो उसका बूट गंदा भी पड़ा हुआ था तो उसने कहा, चलो कर लो। तो जैसे उसने आगे किया, उसने बूट पॉलिश करना शुरू कर दिया कर दिया, लेकिन वो लड़का बहुत आहिस्ता आहिस्ता कर रहा था। आहिस्ता आहिस्ता कर रहा था तो इसको थोड़ा सा वो अजीब भी लगा और थोड़ा सा हल्का सा गुस्सा भी आ रहा था कि यार इतना आराम आराम से कर रहा है और बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता। तो इतने में दूसरा एक बूट पॉलिश वाला आया, उसने इसको पीठ पे कंधे पे हाथ मारते हुए हटाया और खुद बैठ गया और उसकी पॉलिश करने लगा और तेज़ी से बहुत अच्छी तरह से चमका के पॉलिश की उसने। करी तो अब ये आदमी सोचने लगा कि पैसे किसको दूँ? शुरू तो उसने किया था, लेकिन काम सारा उसने किया, जिसने इतना बढ़िया चमका के भी दिया है जूता। तो उसने क्या किया, पैसे निकाल के और जिसने चमकाया था, जो दूसरा लड़का आया, उसको पैसे दे दिए। दे दिए तो उसने हल्के से उसको पहले वाले लड़के को थोड़ा सा यूँ इशारा करके बुलाया और उसको वो पैसे दे दिए और जाने लगा। तो ये हैरान हुआ आदमी, कहता है कमाल है, एक तो ये बाद में आया और इतनी तेज़ी से करके भी दिया और मैंने पैसे दे दिए तो इसको क्यों दिए इसने? तो उसको बुलाया, कहता है सुनो, आया वो, कहता है तुम्हें जो मैंने पैसे दिए, जो तुम्हारे मजदूरी मैंने तुम्हें दी, तुमने इसको दे दी, मुझे अच्छा लगा, लेकिन ऐसे क्यों? कहते हैं साहब ऐसा है कि ये भी बूट पॉलिश करता है बहुत अच्छी तरह से और तेज़ी से करता है, लेकिन कुछ दिन पहले ये चलती हुई गाड़ी से गिर गया था तो इसको काफ़ी चोटें लगी थी। तो चोटें लगी थी तो ये थोड़ा स्लो करता है, आहिस्ता आहिस्ता करता है, लेकिन बेचारा करता तो है। तो हमारे एक पॉलिश चाचा, हम बूट पॉलिश के जो हमारे एक चाचा हैं, बुज़ुर्ग हैं, उसको हम पॉलिश चाचा कहते हैं, उन्होंने एक परिवार की तरह हमारा एक ग्रुप बना के रखा हुआ है। उसमें हम सब पॉलिश वाले पॉलिश वालों की एक यूनियन है। तो उस, उन चाचा ने हमें कहा कि भाई इसको चोटें लगी हैं तो रोज़ सारे पॉलिश वाले एक वक्त की मजदूरी, जो एक पॉलिश करने की मजदूरी है ना, वो इसको देंगे, प्लस इसको थोड़ी सी कभी भी कोई पॉलिश कर रहा हो, कहीं कुछ हो, तो जब तक ये ठीक हो जाए इसको मदद करना। तो इसीलिए मैंने इसको मदद भी करी और एक पॉलिश की मजदूरी भी इसको दे दी। तो उस आदमी को बड़ा अच्छा लगा, खुशी हुई। कहता है ये आ, कैसे हुआ? कहता है जी ये एक हमारा परिवार है और आपस में एकता है। इस एकता में इतना वो है कि हमारे जो पॉलिश चाचा हैं वो दयालु भी हैं और सत्संगी हैं, सत्संग भी करते हैं, अच्छी अच्छी बातें बताते हैं। तो जब उन्होंने हमें ये बताया कि हम अगर परिवार की तरह चलेंगे तो किसी को कोई भी तकलीफ़ होगी और हम एक होके चलेंगे तो किसी को कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा और रोज़ी रोटी सबको मिलती रहेगी और सबका घर चलता रहेगा। तो ये कहानी इतनी अच्छी है कि भाई हमें अगर एक एकता बना के रखें और एक दूसरे पे दया भावना रखें, एक दूसरे की मदद करें तो कितना अच्छा लगे। Thank you.